तो अब हम शुरू करेंगे वैक्सीन। ठीक, कई बार क्या होता है ना कि हम अपने को किसी डिजीज से बचने के लिए, पहले से ही बचने के लिए हम उसका वैक्सीनेशन कर लेते हैं। तो वैक्सीनेशन में एग्जैक्टली क्या होता है कि या तो हम पहले से ही अपने इम्यून सिस्टम को प्रिपेयर कराते हैं कि अगर कुछ ऐसा पार्टिकल आया, कुछ ऐसा पैथोजन आया, तो आपको आपकी बॉडी क्या करेगी, क्योंकि वो तैयार रहती है पहले से ही, हम कुछ ऐसा सब्सटेंस इंट्रोड्यूस करते हैं अपनी बॉडी में ताकि उसके अगेंस्ट इम्यूनिटी सिस्टम जो है बहुत सारे एंटीबॉडीज बना ले। तो जब रियल एनकाउंटर हो उस वायरस से, उस पैथोजन से, उस बैक्टीरिया से, तो वो क्योंकि पहले से एंटीबॉडी बनाई रहेगी, इम्यूनिटी सिस्टम हमारी पहले से उस एंटीजन को पहचानती होगी, तो वो क्या करेगी, वापस से उसके स्पेसिफिक एंटीबॉडी प्रोड्यूस करके जब रियल एनकाउंटर हुआ होगा उस पैथोजन का, तब उनको किल कर देगी। तो ऐसा क्या इंट्रोड्यूस करते हैं हम पहले, रियल एनकाउंटर से पहले ऐसा क्या इंट्रोड्यूस करते हैं वैक्सीन के फॉर्म में जिसकी वजह से हमारी बॉडी क्या होती है, इम्यूनाइज होती है, क्या इंट्रोड्यूस करते हैं? तो पहले तो वैक्सीन होता क्या है, वैक्सीन जो है एक इम्यूनो बायोलॉजिकल सब्सटेंस है जो कि किसी पर्टिकुलर डिजीज के अगेंस्ट स्पेसिफिक प्रोटेक्शन देने के लिए जो है हम लेते हैं। ठीक, जैसे आपको कोरोना का देख रहे होगे तो कोरोना हम में से बहुत सारे लोगों को नहीं हुआ था, तो नहीं जिनको हुआ उनको फिर दोबारा क्या बोला गया कि दोबारा नहीं होगा, जिनको एक बार हो जाएगा उनको दोबारा नहीं होगा। क्यों? क्योंकि उनकी बॉडी उनको उनके अगेंस्ट क्या है, एक पर्टिकुलर इम्यूनिटी डेवलप कर चुकी थी। ठीक, और जिनको नहीं हुआ उन्होंने क्या कोविशील्ड या कोवैक्सीन, फिजर, मॉडर्ना किसी का भी जो है वो ले रखा, ताकि उनको वापस से जब रियल कोरोना वायरस इन्फेक्ट करे तो उनको इन्फेक्शन नहीं हो, उनकी बॉडी आइडेंटिफाई कर ले कि अच्छा ये कोरोना वायरस, चलो इसका इलाज है मेरे पास, तो बॉडी की इम्यूनिटी सिस्टम उसको टैकल कर ले, ठीक, उसको इन्वेड कर दे। अब क्या कि ये बायोलॉजिकल सब्सटेंसेस होते हैं जो कि किसी डिजीज से प्रायर प्रोटेक्शन के लिए इंट्रोड्यूस किए जाते हैं बॉडी में। ये क्या करते हैं, स्टिमुलेट करते हैं इम्यून रिस्पॉन्स को, ठीक है, बॉडी के अंदर इम्यून रिस्पॉन्स स्टिमुलेट करते हैं और एंटीबॉडी जनरेट करते हैं। ठीक, अब ये किस किस तरह से वैक्सीन जो है वो लिए जा सकते हैं, किस कंपोनेंट से वैक्सीन बनाए जा सकते हैं। हो सकता है पूरा का पूरा लाइव मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म जो है वो इंट्रोड्यूस करा जाए। ठीक, तो हो सकता है कि पूरा का पूरा जीता जागता वायरस या बैक्टीरिया आपकी बॉडी में इंट्रोड्यूस किया जाए, तो ये होता है लाइव फॉर्म। ठीक, लाइव फॉर्म, लेकिन लाइव तो है लेकिन मॉडिफाइड है या अटेनुएटेड है।
अटेन्यूएटेड के मतलब कि उसको किसी तरह से ऐसा मॉडिफाई किया गया है कि वो बॉडी में जाए, एंटीजेनिक रिस्पॉन्स या इम्यूनोजेनिक रिस्पॉन्स क्रिएट करे, पर वो पैथोजेनिसिटी नहीं क्रिएट करे, ठीक है। मतलब उसके वरुलेंस कैपेसिटी को कम कर दिया गया है, घटा दिया गया है या खत्म कर दिया गया है, है ना। मतलब पैथोजेनिसिटी को खत्म कर दिया गया है मॉडिफाई करके, म्यूटेंट करके, लेकिन वो क्या है, अभी भी लाइव है, लाइव पूरा का पूरा लाइव वायरस है, ठीक। दूसरा होता है इनएक्टिवेटेड और किल्ड ऑर्गेनिज्म। इसमें वायरस या बैक्टीरिया जो भी है या फंजाई है जो भी है, तो उनको क्या किया जाता है, इनएक्टिवेट किया जाता है या किल करके यूज किया जाता है एज अ वैक्सीन। दूसरा होता है सेलुलर फ्रैक्शंस को निकाल के उनकी वैक्सीन बनाना, जैसे कि स्पाइक प्रोटीन निकाल ली हमने, ठीक है। वायरस के केस में हमने पर्टिकुलर स्पाइक प्रोटीन का यूज कर लिया, तो ये क्या हुआ, सेलुलर फ्रैक्शन, सेल के किसी पार्ट को निकाल के as a sub unit vaccine use कर लिया हमने। फिर तीसरी कैटेगरी होती है टॉक्सॉइड की। टॉक्सॉइड मतलब कोई एक्सोटॉक्सिन, कोई बैक्टीरिया जो है एक्सोटॉक्सिन सिक्रेट कर रहा है, जैसे क्या हो गया, डिप्थीरिया हो गया, टिटेनस हो गया। तो ये दोनों टॉक्सिन क्या काम आएंगे, एज अ टॉक्सॉइड काम आएंगे वैक्सीन जनरेट करने के। किसके अगेंस्ट, डिप्थीरिया और टॉक्सॉइड के अगेंस्ट, टिटेनस के अगेंस्ट ही ये काम आएंगे। तो ये होता है टॉक्सॉइड वैक्सीन। फिर होता है कॉम्बिनेशन ऑफ these, ठीक। कॉम्बिनेशन ऑफ these मतलब लाइव मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म या इनएक्टिवेटेड किल ऑर्गेनिज्म का कॉम्बिनेशन बना दिया, या सेलुलर फ्रैक्शन और लाइव का कॉम्बिनेशन बना दिया, या इनएक्टिवेटेड और सेलुलर फ्रैक्शन का कॉम्बिनेशन बना दिया, या इनएक्टिवेटेड के साथ टॉक्सॉइड का कॉम्बिनेशन बना दिया, तो कॉम्बिनेशन वैक्सीन हो सकते हैं, ठीक। तो हो गया लाइव अटेन्यूएटेड, जिसमें लाइव हैं बट मॉडिफाई किए गए हैं ताकि वो पैथोजेनिसिटी नहीं क्रिएट करें पर इम्यूनोजेनिसिटी क्रिएट कर पाए, मतलब आपकी बॉडी के अंदर इम्यून रिस्पॉन्स ट्रिगर कर पाए। दूसरे हैं इनएक्टिवेटेड और किल्ड। तीसरे हैं एक्सट्रैक्टेड सेलुलर फ्रैक्शन, जैसे सब यूनिट वैक्सीन बोलते हैं हम। तो ये क्या होते हैं, जैसे वायरस के स्पाइक प्रोटीन को ले लिया तो ये क्या हुआ, एक एक्सट्रैक्टेड फ्रैक्शन हुआ, है ना। टॉक्सॉइड, जैसे हमने टॉक्सिन्स ले लिए, न्यूट्रलाइज किया, उसको यूज किया एज अ वैक्सीन, तो ये टॉक्सॉइड हो जाएगा। और कॉम्बिनेशन ऑफ these में इनके कोई भी कॉम्बिनेशन लिए जा सकते हैं। इतना समझ में आया?
डबल अटैक हो सकता है, डबल अटैक इग्नोर नहीं किया जा सकता है, बट ये है कि सीवियरिटी कम हो सकती है। ऑब्वियसली सेकेंड केस इतने सीवियर नहीं हुए होंगे अगर सेम पर्सन में कोरोना ने इन्फेक्शन क्रिएट किया होगा तब। तो इतना समझ में आ गया कि कितने तरह की चीज़ों से वैक्सीन प्रिपेयर किए जा सकते हैं। पहले लाइव बैक्टीरिया वायरस यूज किए जा सकते हैं, किल्ड बैक्टीरिया वायरस या इनएक्टिवेटेड बैक्टीरिया वायरस यूज किए जा सकते हैं। सेल का कोई सब यूनिट यूज किया जा सकता है जिसको हम बोलेंगे फ्रैक्शन, ठीक है, सेल फ्रैक्शन कोई सब यूनिट यूज किया है। टॉक्सॉइड मतलब कोई टॉक्सिन यूज किया जा सकता है, एक्सोटॉक्सिन यूज किया जा सकता है एज अ वैक्सीन, और कॉम्बिनेशन ऑफ these, ठीक। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं लाइव अटेन्यूएटेड वैक्सीन्स के बारे में। तो लाइव अटेन्यूएटेड वैक्सीन्स क्या होते हैं? ये किसी वाइल्ड माइक्रो ऑर्गेनिज्म को, है ना, जैसे कि हमारा क्या है, पोलियो, है ना, पोलियो वायरस है, पोलियो वायरस को ले लो, तो इसका जो वाइल्ड स्ट्रेन है जो कि पैथोजेनिसिटी क्रिएट करता है उसको हम लेबोरेटरी में मॉडिफाई करते हैं, उसका म्यूटेंट क्रिएट करते हैं। अब ये म्यूटेंट जो होता है वो ऐसे क्रिएट करते हैं कि ये अपनी वर्लेंस कैपेसिटी को क्या कर दे, खत्म कर दे, लॉस कर दे, इसकी वर्लेंस कैपेसिटी की लॉस हो जाती है। तो अब क्या ये इम्यूनोजेनेसिटी तो क्रिएट कर सकता है पर डिजीज नहीं कॉज कर सकता, डिजीज नहीं क्रिएट करेगा, डिजीज नहीं कॉज करेगा। तो मतलब ये इम्यून सिस्टम को तो ट्रिगर करेगा इम्यून रिस्पॉन्स जनरेट करने के लिए, लेकिन डिजीज नहीं कॉज कर पाएगा। अब क्योंकि ये लाइव है और म्यूटेंट है तो ये होस्ट की बॉडी में जाएगा, रेप्लिकेट करेगा, मल्टीप्लाई करेगा, बहुत सारी कॉपीज बनाएगा, फिर उसके अगेंस्ट एंटीबॉडीज भी जितना ज़्यादा ये मल्टीप्लाई करेगा उतने ज़्यादा उसके अगेंस्ट एंटीबॉडी बनेंगे। तो ये क्या होता है, लार्ज एंटीजेनिक डोज बनाता है, ठीक, बहुत सारे एंटीबॉडीज बनाएगा, बहुत सारे इम्यून रिस्पॉन्स जनरेट करेगा, लार्ज एंटीजेनिक डोज जो है ये बनाता है, ठीक। लेकिन अब देखो लाइव वैक्सीन के साथ दिक्कत क्या होती है कि इसको इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज पर्सन के साथ या इम्यूनो डेफिशिएंट पर्सन, जैसे HIV के केस में होता है कि इम्यूनिटी वीक हो जाती है, तो ऐसे पर्सन को जिनकी इम्यूनिटी वीक हो, इम्यूनिटी कॉम्प्रोमाइज हो, उनको हम लाइव वैक्सीन नहीं दे सकते हैं, ठीक। या कोई इम्यून डेफिशिएंसी डिजीज हो, उस केस में भी हम उन पर्सन्स को लाइव वैक्सीन्स नहीं दे सकते। प्रेगनेंसी के केस में भी हम लाइव अटेन्यूएटेड वैक्सीन्स को जो है अवॉइड करते हैं, ठीक। तो ये लाइव वैक्सीन समझ में आ गए आपको।
लाइव वैक्सीन जो होते हैं वो जनरली सिंगल डोज में ही लार्ज इम्यूनोजेनिक रिस्पॉन्स जो है वो क्रिएट करते हैं। प्रॉपर अच्छा खासा जो है एंटीबॉडी बनाएंगे ये, ठीक है, अच्छा खासा इम्यूनोजेनिक रिस्पॉन्स क्रिएट करते हैं अगर इनको इंजेक्ट किया गया हो। लेकिन जो लाइव अटेन्यूएटेड के ओरल डोज होते हैं, जैसे पोलियो का ओरल वैक्सीन, पोलियो के जो ड्रॉप्स होते हैं जो आपको कई बार दिए जाते हैं, 5 साल तक के बच्चों को रेगुलर बोला जाता था कि पोलियो के ओरल ड्रॉप्स जो हैं वो लें। क्यों? क्योंकि ये ओरल वाले जो होते हैं वो उतने इफेक्टिव नहीं होते हैं एज कम्पेयर टू इंजेक्टेड, तो इसलिए इनको बार बार देना पड़ता है। इसके अलावा जैसे MMR का वैक्सीन हो गया, वेरिसेला का वैक्सीन हो गया, ये शुरू में फर्स्ट डोज में थोड़ा सा इम्यून रिस्पॉन्स जनरेट करते हैं, इसलिए इनका बूस्टर डोज या सेकेंड डोज लेना पड़ता है ताकि इम्यून रिस्पॉन्स ज़्यादा स्ट्रॉन्गर हो, ठीक। तो जनरली अगर बोला जाए तो लाइव अटेन्यूएटेड की एक डोज से काम चल जाएगा, लेकिन लाइव अटेन्यूएटेड अगर ओरल है तो मल्टीपल डोज चाहिए होंगे। अब लाइव अटेन्यूएटेड में भी MMR और वेरिसेला के लिए अगर वैक्सीन है तो इनके लिए सेकेंड डोज जो है वो रिकमेंडेड किया जाता है। इसके अलावा क्योंकि लाइव अटेन्यूएटेड वैक्सीन में बैक्टीरिया और वायरस जो हैं वो लाइव फॉर्म में है, तो ये क्या होते हैं, लाइव सेल जो है वो डैमेज हो सकते हैं यूवी रेज से, हीट से, लाइट से, इनका नेचर चेंज हो सकता है, है ना। तो इसलिए इसको केयरफुली स्टोर किया जाता है कूल टेम्परेचर पे ताकि ये डैमेज नहीं हो। इतना समझ में आ गया लाइव वैक्सीन्स के बारे में। अब लाइव वैक्सीन के टाइप कौन कौन से लाइव वैक्सीन प्रेजेंट है, तो वायरल वैक्सीन बात करें तो measles, mumps, rubella, varicella, zoster, yellow fever, rota virus, influenza, oral polio vaccine जिसको हम सैबिन वैक्सीन भी बोलते हैं, तो ये सारे लाइव वैक्सीन के एग्जाम्पल हैं। बैक्टीरियल में इसकी बात करें तो BCG की वैक्सीन जो होती है वो बैक्टीरियल वैक्सीन बैक्टीरिया के अगेंस्ट होती है। ओरल टाइफाइड जो है, ओरल टाइफाइड वैक्सीन जो है ये भी बैक्टीरिया के अगेंस्ट होती है। तो अगर आपसे लाइव वैक्सीन का एग्जाम्पल पूछा जाए कि लाइव वैक्सीन के एग्जाम्पल कौन कौन से हैं लाइव अटेन्यूएटेड के, तो आप याद रखोगे बॉय लाइक क्राइम, ठीक। बॉय लाइक क्राइम का मतलब ये नहीं है कि मैं ये बोल रही हूँ कि मैं एक्यूज कर रही हूँ कि बॉयज जो होते हैं क्राइम करते हैं, ऐसा कुछ नहीं कर रही हूँ। मैं ये कह रही हूँ बॉयज जो होते हैं वो क्राइम जेनर जो होता है वो जल्दी पसंद करते हैं, ऐसी मूवीज, ऐसे मूवीज या सीरीज या फिर गेम्स वो ज़्यादा पसंद करते हैं जिनमें क्राइम होता है। तो हम इसको याद रख सकते हैं बॉय लाइक क्राइम। तो बॉय बी फॉर क्या हो जाएगा, बैसिलस कैमेट ग्यूरिन, BCG का वैक्सीन हो जाएगा। ओ से आप याद रखोगे ओरल, ठीक। अब चाहे वो ओरल का टाइफाइड हो, ओरल का पोलियो वैक्सीन हो, दोनों ही इसमें आ जाएंगे। BO। Y से आप याद रखोगे येलो फीवर। तो ये बॉय आपको क्या क्या याद रखने में हेल्प करेगा, BCG, oral typhoid, oral polio vaccine और येलो फीवर, इतना, ठीक। उसके बाद लाइक, तो लाइक ऐसे ही समझ लो कि याद रखने के लिए। फिर उसके बाद क्राइम, क्राइम सी से आप याद रखोगे चिकन पॉक्स, are से याद हो जाएगा rubella and rota virus, I से इन्फ्लुएंजा, एम से मीजल और मम्स, ठीक। तो आपको याद हो जाएगा कि क्या क्या है, BCG, oral typhoid, oral polio vaccine, yellow fever, chicken pox, rubella, rota virus, influenza, measles, mumps, ये सारे क्या है, लाइव वैक्सीन के एग्जाम्पल हैं। तो लाइव वैक्सीन क्लियर हो गया सबको। दूसरा है इनएक्टिवेटेड और किल्ड वैक्सीन, ठीक। इनएक्टिवेटेड और किल्ड वैक्सीन में क्या होता है, जो भी बैक्टीरिया या वायरस होता है उसको इनएक्टिवेट किया जाता है या किल किया जाता है हीट से या फिर किसी केमिकल से। और अगर केमिकल की बात करें तो जनरली ये केमिकल होता है फॉर्मेलिन, ठीक। तो फॉर्मेलिन की हेल्प से इनको इनएक्टिवेट या किल किया जाता है और फिर इनको यूज किया जाता है एज अ वैक्सीन। तो पॉइंट कहने की बात यह है कि ये जिंदा नहीं है, अलाइव नहीं है, तो बॉडी के अंदर जाके रेप्लिकेट नहीं करेंगे, रेप्लिकेट नहीं करेंगे तो इनकी कई सारी डोजें, मतलब इम्यून रिस्पॉन्स लाइव के कंपैरिजन में थोड़ा कम जनरेट करेंगे, है ना। लाइव जितना स्ट्रांगली इम्यून रिस्पॉन्स जनरेट नहीं करेंगे, थोड़ा कम करेंगे, तो मतलब इसकी कई डोजेस चाहिए होंगी। दूसरा, इन्फेक्शन नहीं, कोई डिजीज नहीं कॉज होगा, कोई इन्फेक्शन नहीं कॉज होगा। अब इस, क्योंकि ये यहाँ पे डेड बैक्टीरिया या डेड वायरस है, ठीक, लाइव नहीं है, तो ये किसी भी इम्यूनो डेफिशिएंट पर्सन को दिया जा सकता है जो कि डील कर रहा हो इम्यूनो डेफिशिएंसी से या HIV से, तो ठीक है। तो ये इम्यूनो डेफिशिएंट पर्सन को दिया जा सकता है जो कैंसर से हो या ल्यूकीमिया हो जिनको, या फिर HIV हो, तो उनके लिए ये सेफ है। फिर उसके बाद क्योंकि मैंने क्या बोला कि ये रेप्लिकेट नहीं करेंगे बॉडी के अंदर जाके, तो इनकी ये बहुत ज़्यादा इम्यूनोजेनिसिटी जनरेट नहीं करेंगे। जैसे लाइव में क्या होता है, लाइव में सेल अंदर गए, मल्टीप्लाई हुए, रेप्लिकेट हुए, तो ज़्यादा इम्यून रिस्पॉन्स जनरेट करेंगे। ये क्या करते हैं, कम इम्यून रिस्पॉन्स जनरेट करते हैं, इसलिए मल्टीपल डोजेस इनको चाहिए होंगे। पहला डोज जो होगा वो प्राइम डोज होता है, जो कि थोड़ा सा इम्यून रिस्पॉन्स जनरेट करता है, और जनरली इनके 3 डोजेस जो हैं वो जाते हैं। अब इनमें लाइव वैक्सीन का एग्जाम्पल देखें हम कि लाइव वैक्सीन कौन कौन से हैं, तो इसमें आता है पोलियो। पोलियो, अब देखो बोलोगे कि पहले वाले में भी पोलियो था, तो पहले वाले में ओरल पोलियो था, यहाँ पे इंजेक्टेबल पोलियो है, है ना, मतलब जिसका इंजेक्शन लगाया जाता है, तो ये इंजेक्टेबल पोलियो है, कॉलेरा है, प्लेग है, टाइफॉइड। पहले वाले में ओरल टाइफॉइड था, यहाँ पे टाइफॉइड है, पर्टूसिस है, हेपेटाइटिस ए और रेबीज, इन सब का है, ठीक। तो अब यहाँ पे दो चीजें याद कर सकते हो, एक याद कर सकते हो पोको प्लेटी पर हीरा, ठीक, पोको प्लेटी पर हीरा, तो पोको, पो से क्या हो जाएगा पोलियो, को से कॉलेरा, प्ले से प्लेग, TY से टाइफॉइड, पर से पर्टूसिस और हीरा, ही से हेपेटाइटिस ए और रा रेबीज को इंडिकेट करेगा। तो ये एक लाइन याद रख सकते हो, पोको प्लेटी पर हीरा। बट अदरवाइज एक और याद कर सकते हो HTC RIP। RIP तो आपको पता ही है, है ना, RIP मालूम है आपको कि RIP बार बार लिख देते हो, कोई मर मुरा जाता है तो तुरंत कॉन्डोलेंस के लिए क्या लिखते हो, RIP। तो आप लिखोगे HTC RIP, तो हो जाएगा H hepatitis, T typhoid, C cholera, R rabies, I P से इंजेक्टेबल पोलियो, P से ही प्लेग और पर्टूसिस, तो HTC RIP याद कर सकते हो, ठीक। अब हम देखेंगे सब यूनिट वैक्सीन। सब यूनिट क्या, सब यूनिट वैक्सीन किसको बोलते हैं? हम बैक्टीरिया या वायरसेस के ही किसी पार्ट को निकाल के एज अ वैक्सीन यूज करते हैं। जैसे अगर वायरस है तो उसका स्पाइक प्रोटीन ले लिया हमने, ठीक। जैसे अब ये एंटीजेनिक ऐसे सब यूनिट वैक्सीन क्या होते हैं कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म के ही कोई कंपोनेंट होते हैं जिनको एंटीजेनिक रिस्पॉन्स जो है वो क्रिएट करते हैं, बॉडी में अंदर जाके एंटीबॉडी प्रोड्यूस करते हैं। तो ये क्या क्या पार्ट हो सकते हैं? ये हो सकता है टॉक्सॉइड, कोई एक्सोटॉक्सिन हो सकता है जैसे डिप्थीरिया या टिटेनस, ठीक। कोई प्रोटीन हो सकता है जैसे वायरस का स्पाइक प्रोटीन हो सकता है, पॉलीसेकेराइड हो सकता है। हम सब जानते हैं कि कुछ बैक्टीरिया होते हैं जिनके किनारे क्या मिलता है आपको, आउटर पे कैप्सूल की लेयर मिलती है। ये कैप्सूल किसकी बनी होती है? ग्लाइकोप्रोटीन की बनी होती है, ग्लाइकोलिपिड की बनी होती है। जनरली पॉलीसेकेराइड रिच होती है ये, ठीक। तो ग्लाइकोकैलिक्स भी इनको बोलते हैं, कैप्सूल या ग्लाइकोकैलिक्स भी बोलते हैं। तो ग्लाइकोकैलिक्स पॉलीसेकेराइड सब यूनिट है, है ना। तो ये तीन सब यूनिट वैक्सीन जो हैं बनते हैं, इनके कॉम्बिनेशन से भी वैक्सीन बनता है। तो जब ये इनमें से कोई, ये सारे या इनमें से कोई एक कंपोनेंट जो है वो इंट्रोड्यूस किया जाता है बॉडी में, तो ये स्टिमुलेट करते हैं किसको, इम्यून रिस्पॉन्स को, और फिर फर्दर प्रोटेक्शन देते हैं उस पैथोजन से। तो ये कितने तरह के हो सकते हैं, टॉक्सॉइड हो सकते हैं, अगर spike protein use protein vaccine हो सकते हैं, स्पाइक प्रोटीन के रिकॉम्बिनेंट अगर आपने बना ली हैं और रिकॉम्बिनेंट तरीके से फिर उस प्रोटीन को एक्सप्रेस करा के उसका वैक्सीन बना रहे हैं तो रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन वैक्सीन हो सकते हैं। पॉलीसेकेराइड बेस्ड वैक्सीन जैसे कैप्सूल या ग्लाइकोकैलिक्स के लेयर को इंट्रोड्यूस करा रहे हैं तो आपका क्या हो गया, पॉलीसेकेराइड बेस्ड वैक्सीन। और अगर इनके कॉम्बिनेशन को इंट्रोड्यूस करा रहे हो तो कॉम्बिनेशन वैक्सीन। अब एक एक करके इनको देख लेते हैं। टॉक्सॉइड की बात कर रहे हैं हम, तो टॉक्सॉइड में कुछ ऑर्गेनिज्म जैसे डिप्थीरिया, ठीक, या फिर क्लोस्ट्रीडियम टिटेनी या बैसिलाई, ये क्या करते हैं, एक्सोटॉक्सिन प्रोड्यूस करते हैं, ठीक। डिप्थीरिया टॉक्सिन, टिटेनस टॉक्सिन, ऐसा करके टॉक्सिन प्रोड्यूस करते हैं। तो हम क्या करते हैं, फॉर्मल्डिहाइड का यूज करते हैं और फॉर्मल्डिहाइड का यूज करके इन टॉक्सिन्स को क्या करते हैं, न्यूट्रलाइज कर लेते हैं, न्यूट्रलाइज कर लेते हैं या डिटॉक्सिफाई कर देते हैं। न्यूट्रलाइज करने से क्या होते हैं, ये डिटॉक्सिफाई हो जाते हैं। मतलब अब जो पहले डिप्थीरिया टॉक्सिन EF2 पे जाके क्या कर रहा था, इनहिबिट कर रहा था और सेल डेथ कॉज कर रहा था प्रोटीन सिंथेसिस रोक के, अब वो ये काम नहीं कर पाएगा, ठीक। लेकिन ये इम्यूनोजेनेसिटी क्रिएट कर देगा, ठीक, मतलब इम्यून रिस्पॉन्स बॉडी में प्रॉपर देगा, बट क्या करेगा, डिजीज कॉज नहीं कर पाएगा। तो किससे न्यूट्रलाइज कर रहे हैं हम, फॉर्मल्डिहाइड से न्यूट्रलाइज कर रहे हैं। ऐसे ही होता है प्रोटीन वैक्सीन। कोई भी पार्ट प्रोटीन जो है वो पहले हम पैथोजेनिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म को कल्चर करते हैं, इनविट्रो कल्चर करेंगे, फिर उससे वो प्रोटीन आइसोलेट करेंगे, उस प्रोटीन को आइसोलेट करेंगे, प्यूरिफाई करेंगे और फिर उसको यूज करेंगे एज अ वैक्सीन, ठीक। जैसे अगर हम बी पर्टुसिस के केस में देखें तो बी पर्टुसिस को हमने क्या किया, इनविट्रो कल्चर किया, उसके जितने प्रोटीन टाइप्स थे दो चार तरीके के, उनको निकाला, प्यूरिफाई किया और अब उसको हम किस तरह से यूज कर रहे हैं, पर्टुसिस वैक्सीन की तरह यूज कर रहे हैं। अब ये किसके काम आएगा, वूपिंग कफ को के इन्फेक्शन को रोकने के काम आएगा, ठीक।
ऐसे ही पॉलीसेकेराइड बेस्ड वैक्सीन की बात कर रहे हैं हम, तो पॉलीसेकेराइड में हमने बताया कि ये ग्लाइकोकैलिक्स या कैप्सूल, ठीक, उससे डेराइव्ड होते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पे आपके पॉलीसेकेराइड का लेवल जो है ज़्यादा पाया जाता है। तो जैसे स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनिया या साल्मोनेला हो गया, तो इनके बाहर एक कैप्सूल की लेयर पाई जाएगी, ठीक। तो ये पैथोजेनिक कैप्सुलेटेड माइक्रो ऑर्गेनिज्म से हम क्या करते हैं, क्या आइसोलेट करते हैं, कैप्सूल वाले पॉलीसेकेराइड को आइसोलेट करते हैं और फिर उसको यूज करते हैं वैक्सीन की तरह से, ठीक। जैसे हमने क्या बोला था, अब होता क्या है कि कैप्सूल का जो वेरिएशन होता है अलग अलग माइक्रो ऑर्गेनिज्म में अलग अलग होता है। ऐसे ही ये विद इन एक ही बैक्टीरिया जैसे साल्मोनेला या स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनिया है, इसके अलग अलग स्ट्रेन में अलग अलग तरह के कैप्सूल की लेयर पाई जाती है। कॉम्पोजिशन चेंज होता रहता है, केमिकल स्ट्रक्चर जो है कैप्सूल का चेंज होता रहता है with in a single strain, ठीक है। अलग अलग स्ट्रेन में, सॉरी अलग अलग स्ट्रेन में अलग अलग तरह के कैप्सूल का कॉम्पोजिशन, केमिकल स्ट्रक्चर मिलेगा। तो इसलिए ये जो पॉलीसेकेराइड बेस्ड वैक्सीन होते हैं ये यहाँ पे लिमिटेशन शो करते हैं, ठीक। सबको टारगेट नहीं कर पाते हैं, अलग अलग कोई नया स्ट्रेन आ गया तो ये उसको टारगेट नहीं कर पाएंगे। तो ये क्या हो गया, पॉलीसेकेराइड बेस्ड वैक्सीन की एक लिमिटेशन हो गई। क्यों? क्योंकि ये जो कैप्सूल का कॉम्पोजिशन है, केमिकल स्ट्रक्चर है, वो वेरी कर रहा है अलग अलग बैक्टीरिया में के अलग अलग स्ट्रेन में, ठीक। तो ये समझ में आ गया कि सब पॉलीसेकेराइड बेस्ड वैक्सीन कैसे बनते हैं। बस खत्म होने वाला है, ब्रेक की जरूरत ही नहीं है, ये लास्ट स्लाइड है। अब है कॉम्बिनेशन वैक्सीन्स की बारी, ठीक। कॉम्बिनेशन वैक्सीन में क्या होता है, more than of one kind of immunizing agent. इसमें जनरली कॉम्बिनेशन वैक्सीन में क्या होता है, 2-3 डिजीज को एक साथ टारगेट करते हैं, ऐसे वैक्सीन बनाते हैं जो एक सिंगल शॉट में दो या दो से ज्यादा पैथोजन से हमको प्रोटेक्शन देता है, तो उसको हम बोल देते हैं कॉम्बिनेशन वैक्सीन। कई तरह, मतलब more than one immunizing agent जो होते हैं वो एक ही वैक्सीन में होते हैं, इसलिए हमको क्या बोलते हैं, कॉम्बिनेशन वैक्सीन बोलते हैं। तो कॉम्बिनेशन वैक्सीन क्यों बनाते हैं, क्योंकि ये एडमिनिस्ट्रेट करने में सिंपल होते हैं, कॉस्ट कट कर देते हैं। आप दो वैक्सीन लगवाओगे उसके बजाय आप एक ही वैक्सीन लगवा के ये प्रोडक्शन में भी कॉस्ट जो है वो रिड्यूस करते हैं और प्लस आपका भी कॉस्ट जो है कम लगेगा उससे, तो ये कॉस्ट रिडक्शन भी कर देते हैं। फिर उसके बाद बार बार आपको कई बार आपको लगवाना नहीं पड़ेगा वैक्सीन की, कई बार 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 जाके अलग अलग डोजेज नहीं लेनी पड़ेंगी। इसके अलावा जैसे एक बीमारी के लिए आप अलग इंजेक्शन लगवा रहे हो, दूसरे के लिए अलग लगवा रहे हो, तीसरे के लिए अलग लगवा रहे हो, तो एक ही साथ ये टारगेट कर देते हैं। जैसे डीपीटी की वैक्सीन है तो डिप्थीरिया, पर्टूसिस और टिटनेस एक साथ टारगेट कर देते हैं, तो तीन डिजीज को एक साथ कंबाइन करके कंबाइन वैक्सीन बना दिया है, है ना। इसके अलावा अब तीन वैक्सीन को स्टोर करने के लिए तीन तरह के आपको फ्रीजिंग सिस्टम चाहिए, तीन फ्रीजिंग सिस्टम चाहिए, जबकि अगर वो तीनों वैक्सीन एक ही में कंबाइन कर दिए जाएं तो आप एक फ्रीजिंग सिस्टम में उनको स्टोर कर सकते हो। तो ऑब्वियसली ये स्टोरेज कॉस्ट को भी क्या करते हैं, रिड्यूस करते हैं। तो ये इनके फायदे होते हैं कॉम्बिनेशन वैक्सीन के। कॉम्बिनेशन वैक्सीन के एग्जाम्पल हो जाएंगे पहले डीपीटी मतलब डिप्थीरिया, पर्टूसिस और टिटेनस, तीनों टॉक्सिन एक ही साथ। फिर एमएमआर जिसमें है मीजल, मम्स और रुबेला। डीपीटीपी मतलब डीपीटी यानी कि डिप्थीरिया, पर्टूसिस और टिटेनस प्लस इनएक्टिवेटेड पोलियो, ठीक, प्लस इनएक्टिवेटेड पोलियो। फिर डीपीटी हेप बी HIB, तो इसमें क्या आ जाता है, डीपीटी आ जाएगा पूरा, diphtheria, pertussis, tetanus. Hep B से क्या हो जाएगा, hepatitis B and haemophilus influenza type B, इतने सारे को टारगेट करेगा। तो ये इसका एग्जाम्पल हो गया DPT, MMR, DPTP, DPT, hep B, HIB, ठीक। तो ये हो जाते हैं मल्टीटास्किंग वैक्सीन्स, ठीक। अब हम बात करते हैं वैक्सीन के रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन की। तो हम जानते हैं कि अलग अलग वैक्सीन्स अलग अलग रूट से जाते हैं। तो ये हो सकते हैं इंट्रामस्कुलर यानी मसल्स में, अगर हम मसल्स में वैक्सीन इंजेक्ट कर रहे हैं तो इंट्रामस्कुलर, सबक्यूटेनियस अगर मसल से ऊपर लेकिन ये जो स्किन लेयर है उसके नीचे डाल रहे हैं हम वैक्सीन तो क्या हो गया, सबक्यूटेनियस। इंट्राडर्मल, जस्ट अगर स्किन के लेयर के नीचे है तो इंट्राडर्मल। ओरल रूट, अगर हम जैसे polio vaccine, oral polio vaccine ले रहे थे तो वो क्या हो जाएगा, ओरल रूट हो जाएंगे। तो जो इंट्रामस्कुलर होता है उसको सीधे इंजेक्ट करते हैं 90 डिग्री पे और सीधे मसल्स में ले जाके यहाँ पे इंजेक्ट करते हैं सबसे नीचे, ठीक, 90 डिग्री पे इंट्रामस्कुलर जो है वो इंट्रोड्यूस किए जाते हैं। फिर यहाँ पे इंट्रामस्कुलर वो वैक्सीन्स होते हैं जिनमें एडजुवेंट ऐड होते हैं, उनको हम इंट्रामस्कुलर जो है वो डिलीवर करते हैं। उसके बाद जो है सबक्यूटेनियस, सबक्यूटेनियस जो होता है मसल के ऊपर वाली लेयर और डर्मल के नीचे वाली लेयर, ये वाली लेयर जो होती है सबक्यूटेनियस लेयर होती है। यहाँ पे वैक्सीन को एडमिनिस्ट्रेट किया जाता है। इसको लगाने का तरीका होता है कि स्किन से 45 डिग्री के एंगल पे करके लगाते हैं। फिर उसके बाद इंट्रावेनस, नाम में ही पता चल रहा है जो वेन्स में लगाई जाएंगी वो क्या होंगी, इंट्रावेनस। और फिर इंट्राडर्मल, जो कि जस्ट डर्मल लेयर में लगा रहे हैं, ऊपर के डर्मल लेयर में ही जो वैक्सीन लगा रहे हैं तो वो होंगी इंट्राडर्मल। इंट्राडर्मल जनरली जो होता है बीसीजी का वैक्सीन लगाते हैं। बीसीजी का वैक्सीन इंट्राडर्मल लगाने से न्यूरोवास्कुलर इंजरी के चांसेस जो होते हैं वो कम हो जाते हैं। ठीक, तो यही याद रखना है, इंट्राडर्मल वैक्सीन कौन सी है, बीसीजी की है। तो आपको अगर रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन वैक्सीन की याद करनी हो तो ओरल में हो जाएगा ओरल पोलियो वायरस, ओरल और टाइफाइड का भी आता है, फिर रोटा वायरस भी जो है वो ओरल हो गया। ठीक, इंट्रामस्कुलर में ये जो आपके डीपीटी और ये करके कॉम्बिनेशन वैक्सीन थे वो आएंगे, मतलब कॉम्बिनेशन वैक्सीन जो है वो इंट्रामस्कुलर में आएंगे। हेपेटाइटिस बी और आईपीवी, ये हीमो इन्फ्लुएंजा वाली आ जाएगी, पीसीबी, ये सारे इंट्रामस्कुलर में आ जाएंगे। फिर सबक्यूटेनियस में मीजल और येलो फीवर आ जाएगा, MY याद कर सकते हो, SMISC करके याद कर सकते हो। तो सबक्यूटेनियस मीजल्स, येलो फीवर और बीसीजी न्यूरोवास्कुलर इंजरी को प्रोटेक्ट करने के लिए, चांसेस कम करने के लिए बीसीजी कहाँ लगाया जाएगा, इंट्राडर्मल लगाया जाएगा। ठीक, कॉम्बिनेशन वैक्सीन्स इंट्रामस्कुलर।